इडली अगर सामबार के साथ खाखा के बोर हो गए हो तो आज इडली को न्यूट रिस्ट देते हैं और बनाते हैं कुछ इंटरस्टिंग तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे मैंने ले ली है प्लेट और इसको मैंने ओल सी ग्रिस कर लिया है मैंने तीन प्लेट ली है तो मेरे पास यह छोटी छोटी थी तो मैंने तीन ले ली है अगर आपके पास एक बड़ी प्लेट हो तो वो भी चलेगी तो उसको अच्छे से ओल से घ्रिस कर देंगे और अब इसके अंदर मैं डालूँगी इडली का बेटर तो कल मैंने इडली और इसके अंदर मैं प्लेट लगा लूँगी तो यह तीनों प्लेट इसके अंदर लगा ली है मैंने और अब इसको स्टीम कर देंगे तो यह स्टीमर के अंदर मैंने पहले ही पानी डालके उसको गरम करने के लिए रख दिया था तो यह दीखे पानी अच्छे से गरम हो च तो अब इस stand को इसके अंदर रख देंगे और 10 मिट के लिए हम वेट करेंगे तो 10 मिट में यह हमारे इडली बनके रेडी हो जाएगी 10 मिट हो चुके हैं मैंने gas off कर दिया है और 5 मिट उसको rest करने दिया है और 5 मिनिट के बाद मैं इसको कोलोंगी तो यह अभी भी बहुत ही गरम है तो एक कपड़े से उसको पकड़ के बाहर निकाल लेंगे और उसको ठंडा होने देंगे जब यह plate एकदम ठंडी हो जाए फिर उसमें cut लगाएंगे तो यह देखे एकदम ठंडी हो चुके हमारी plates तो उसमें इस तरह के हम cut लगा के उसको shape में cut कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने square shape में उसको cut किया है और यह देखे एकदम ठंडी हो चुके हमारी idli तो एकदम आराम से निकल जाएगी तो ये देखे स्क्वेयर पिसिस में एक दम अच्छे से कट हो चुकी है हमारे इडली तो इस तरह सारे प्लेट्स में से इडली निकाल लेंगे और अब एक पैन के अंदर मैंने ओल गरम करने के लिए तो यहाँ पर मैंने 2 टेबल स्पून ओयल लिया है और 2 टेबल स्पून बटर लिया है दोनों को साथ में गरम करेंगे अब बटर मैल्ड हो जाए तब इसके अंदर एड़ करेंगी सेस्वान चटनी तो यहाँ पर मैंने 2 टेबल स्पून सेस्वान चटनी लिया है अगर आपक में add करेंगे 3 tablespoon ketchup और इसको अच्छे से mix कर लेंगे तो ये दिखे हमारा mixture एक दम ready है और अब इसके अंदर add करेंगे idli जो हमने cut करके रखी थी तो अब इसको add करके अच्छे से mix कर लेना है इसको mix करते ही इतनी मस्त खुश्बू आ रहे थी तो मेरे तो मुँँ में पानी आने लगा था लेकिन मैंने थोड़ा control किया और last में इसके उपर डाल दिया धनिया तो धनिया डालते ही इसका color दीखिए कितना मस्त लग रहा है तो ये भी एक है रेड़ी है हमारे इबली म्यूट गिस्क के साथ तो आप भी गर पे एक बार जरू ट्राइ करिए बहुत ही टेस्टी लगती है अगर बच्चो को lunch box में pack करके देना आए तो भी आप दे सकते हो बच्चो और पड़ो दोनों को ये बहुत ही पसंद आएगी तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरू बताएगा और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक भी किजिए और चैनल पे नगे ते सुस्क्राइब मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई चैशी गरशना